अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। न्यूज़ आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ace of wands and acting cold. और ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहाँ देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स एक फायर एलिमेंट है, कहीं बहुत एक एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की या फिर चाहने की बात करता है, वहीं एक्टिंग कोल्ड का कार्ड एक डिटैचमेंट वाली एनर्जीज की बात करता है। और कुछ ऐसी ही मिक्स एनर्जीज कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में आप महसूस कर रहे हैं। हो सकता है कि एक तरफ आप एक्शन इनिशिएटिव्स इस Relationship के लिए लेकर जाना चाहते हैं, एक नई शुरुआत Partner के साथ करना चाहते हैं, वहीं दूसरी तरफ एक डिटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं या फिर उतना एक मोटिवेशन आप नहीं महसूस कर रहे हैं। एंड कहीं मिड जून के लिए page of cups reverse and multi facet के कार्ड्स भी इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं। पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़ी सी आपकी तरफ से या फिर Partner की तरफ से इमेच्योर एनर्जीज रह सकती हैं जिसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं, कहीं काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। और साथ ही साथ मल्टीफेसेट का कार्ड कहता है कि बहुत सारी चीज़ें आपके मन में चल रही हैं, यानी कि देखिए आप बिल्कुल श्योर अपने Partner के लिए नहीं हो पा रहे हैं। एक मन आपका कुछ और कहता है, दूसरा मन आपका कुछ और कहता है, तीसरा you know आपके मन में कुछ और चलता है। तो कहीं एक मल्टीफेसेट सी या फिर बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड जून के लिए both still in love three of wands के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आपको ऐसे लग सकता है कि जो भी आप महसूस कर रहे हैं, कभी हॉट कभी कोल्ड, कहीं आपके मन में उनके लिए प्यार तो है और उनकी तरफ से भी इसी तरीके की एनर्जीज़ आप महसूस कर पा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स Partner के लिए नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। किसी चीज़ का वेट, किसी चीज़ का इंतज़ार आपकी तरफ से रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है, ये इंतज़ार सब लियोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सही समय का वेट कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि जब सही समय आएगा ना तभी आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे। और अगर आपके बीच में किसी भी तरीके के इश्यूज, मसले चल रहे हैं, आप दोनों की बातचीत नहीं हो रही, तो हो सकता है कि कुछ लियोज Partner की तरफ से एक्शन इनिशिएटिव का वेट कर रहे हैं, उनके मैसेज का वेट कर रहे हैं। और जो भी देखिए आप जून मंथ में या एंड जून में कर रहे हैं, कहीं करंट मोमेंट पे आप उतना फोकस नहीं कर रहे हैं। आप फ्यूचर के बारे में सोचते हुए, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाते हुए ही आप करंट सिचुएशन को डील कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, जो उस टाइम हमें फील हो रहा होता है हम उसी के बेसिस पे एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, और कभी-कभी जो उस टाइम फील हो रहा होता है हम उसको कर्ब करते हैं या फिर उसको थोड़ा सा चैनलाइज करते हैं, फ्यूचर को भी माइंड में रखते हैं और दोनों को कंबाइन करके एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं। तो आपकी कहीं इस तरीके की एनर्जीज दिख रही हैं, यानी कि लॉन्ग टर्म गोल्स, फ्यूचर आपके लिए काफ़ी अहम रह रहा है और उसको माइंड में रखते हुए ही आप जून एंड में या जून मंथ में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले in and out and knight of cups reverse के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner ना तो पूरी तरीके से इस Relationship में आ रहे हैं और ना ही पूरी तरीके से इस Relationship में जा रहे हैं और बहुत इमोशनल, सेंटिमेंटल, सेंसिटिव होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है आपकी छोटी-छोटी सी बातें उनको हर्ट कर रही हों और कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट उनकी तरफ से मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। कहीं बहुत प्रैक्टिकल होके चीज़ों को वो नहीं डील कर पा रहे हैं। एक ख्वाबों की दुनिया में, एक ख्यालों की दुनिया में वो ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं मिड जून के लिए यहाँ पे जजमेंट का कार्ड कहता है कि काफ़ी क्रिटिकल, काफ़ी जजमेंटल हो रहे हैं, यानी कि काफ़ी कंप्लेनिंग हो सकते हैं और कहीं कुछ डिसीजन चॉइसेस लेना चाह रहे हैं और बहुत ज़्यादा इसी के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। और जो भी मिड जून तक उनकी एनर्जीज़ रहें, कहीं एंड जून में उनकी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट, एक चेंज आता हुआ दिख रहा है। द वर्ल्ड का कार्ड कहता है उनको ऐसा लगता है कि भाई आप ही उनको कंप्लीट कर सकते हैं, आपके साथ ही वो पूरे होते हैं और आपके साथ एक यूनियन वो चाहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए लव विंस का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग सकता है कि भाई जितने भी इश्यूज़ हों, जितने भी मसले हों, आखिरकार उनके मन में जो आपके लिए प्यार है वो सबसे बड़ा है, वो बहुत अहम है और कहीं उसी की ही एंड में जीत होगी या उसी की एंड में जीत हुई है।
एंड अब देखते हैं लियोस की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे ट्राई अगेन का कार्ड है और ये कार्ड यही कहता है कि पीछे अगर कुछ भी इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में किसी भी लेवल पे चल रहे थे तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक और बारी you know partner को, Relationship को चांस देना चाहते हैं, खुद को चांस देना चाहते हैं, एक बारी फिर से कोशिश करना चाहते हैं। और कहीं देखिए डीपर लेवल के लिए आप ऐसा चाह तो रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए मून का कार्ड कहता है बहुत एक कन्फ्यूजन है, बहुत एक फियर है, बहुत एक इनसिक्योरिटीज़ है। और आप दोनों की एनर्जीज़ में हमने देखा कि you know आप बहुत हॉट एंड कोल्ड हो रहे हैं, यानी कि कभी बहुत Partner के लिए एक एक्साइटमेंट महसूस करते हैं, कभी एकदम से कोल्ड वाली एनर्जीज होती हैं और आपके Partner भी ना पूरी तरीके से आ रहे हैं ना पूरी तरीके से जा रहे हैं। तो ऐसे में देखिए जब आप सोचते हैं कि एक कोशिश और करते हैं तो फियर इनसिक्योरिटीज़ तो आते ही हैं, कन्फ्यूजन तो होता ही है और कहीं इसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। मिड जून के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर रिग्रेट यानी कि अफसोस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि आप दोनों में से किसी एक की तरफ से कोई गलती हुई और you know जिसने भी गलती करी वो रिग्रेट कर रहे हैं कि काश ऐसा ना कहा होता, काश ऐसा ना करा होता, और you know कहीं उस चीज़ के लिए सॉरी भी फील कर रहे हैं, उस चीज़ के लिए फिर से कहूँगी रिग्रेट कर रहे हैं और एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं। जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ ऑल इज़ नॉट लॉस्ट, यानी कि इस Relationship में अभी भी कुछ बाकी है जिस पे वर्क करके चीज़ों को बेहतर किया जा सकता है। तो इस पे आप ज़रूर फोकस करें क्योंकि डीपर लेवल के लिए मूव ऑन का कार्ड कहता है कि ये जो नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रह रहे हैं या फिर जो भी चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं उस पर जो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फोकस कर रहे हैं, इसकी वजह से आप लोगों के मन में बहुत स्ट्रांगली मिड जून में आ सकता है भाई मूव ऑन कर जाओ। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो इश्यूज मसले हैं उनको रिजॉल्व करके you know एक नए सिरे से चीज़ों को स्टार्ट किया जाए, बट दूसरी वाली एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है क्योंकि फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहीं नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की बात करता है। एंड एंड जून के लिए स्टार का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे क्लैरिटी आ रही है। अब देखिए हमने जून की स्टार्टिंग में मून के कार्ड को देखा था जो कि बहुत एक कंफ्यूजन, फियर, इनसिक्योरिटी की बात करता है, बहुत एक ओवरवेलमिंग इमोशंस की बात करता है, ओवरवेलमिंग वाली फीलिंग की बात करता है। और कहीं जून एंड में इन्हीं एनर्जी से किसी लेवल पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अपने आप को निकालते हुए दिख रहे हैं। अगेन स्टार का कार्ड उम्मीद की बात करता है, होप की बात करता है, कहीं क्लैरिटी की बात करता है, एक डायरेक्शन मिलने की बात करता है और कुछ ऐसा ही एंड जून में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि चीज़ें एंड जून में बेटर हो रही हैं। लेकिन फिर भी देखिए डीपर लेवल के लिए wants their cake and ईच से टू का कार्ड कहता है कि कहीं एक डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, एक चीज़ को चूज़ नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कहते हैं ना कि एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती हैं, ऐसे ही कुछ एक्सट्रीम ऑपोजिट चीज़ें आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे Partner अगर इमेच्योर हैं और आप इसकी वजह से Relationship में बहुत एक प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, तो आप Relationship चाह भी रहे हैं और आप ये भी चाह रहे हैं कि भाई ये अपनी इमेच्योर एनर्जीज़ को ठीक करें, तो किसी का नेचर या फिर स्वभाव तो हम बदल नहीं सकते हैं, हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि भाई वो थोड़े से इमेच्योर हैं और इस चीज़ के लिए अगर हम एक एक्सेप्टेंस ला के उनको एक्सेप्ट कर सकते हैं तो तो हमें Relationship में आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन अगर हम उनके इस बिहेवियर को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं और हम Relationship चाह रहे हैं तो फिर हम परेशान ही होंगे ना। एक चीज़ हमें डिसाइड करनी पड़ेगी, या तो हम उनके इमेच्योर बिहेवियर को एक्सेप्ट करें या फिर अगर हम नहीं कर पा रहे हैं तो हम Relationship छोड़ दें। ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल था। सब लियोज और उनके Partner के लिए डिफरेंट सिचुएशन, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रहेंगे, बट you know इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं कि कुछ चीज़ें चाह रहे हैं, कुछ चीज़ें नहीं चाह रहे हैं और इसी डिलेमा में कहीं आप लोग रहते हुए दिख रहे हैं। इसके बावजूद कि एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, इसके बावजूद कि एक डायरेक्शन मिलता हुआ दिख रहा है, कहीं डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।